Hello guys, welcome to the YouTube channel Gyankosh Centre Of Learning. बात करते हैं हम 8 मई 2024 के current affairs की, जो कि कुछ इस प्रकार है। पहला F W D two two hundred B, ये हमने पिछले कल भी current affairs में बात करी थी। भारत का पहला indigenous bomber unmanned aerial vehicle aircraft है। ठीक, तो इसे डेवलप किया गया है फ्लाइंग वेज डिफेंस के द्वारा, ठीक, जो कि एक इंडियन डिफेंस और एरोस्पेस कंपनी है। उन्होंने इसको रिसेंटली अनवील किया है। कुछ इस तरह से दिखता है ये एरियल व्हीकल यूएवी। ठीक, ये भारत का पहला बॉम्बर एयरक्राफ्ट है जो कि बिना किसी आदमी मतलब रिमोट कंट्रोल से चलेगा। इसकी पेलोड कैपेसिटी है 100 किलोग्राम्स और इसे मेल की तरह क्लासीफाइड किया गया। मेल मतलब मीडियम एल्टीट्यूड लॉन्ग एंड्योरेंस, ठीक, मेल और पुरुष वाला मेल नहीं। इसमें अनमैंड एरियल सिस्टम है जो कि ऑप्टिकल सर्वे पेलोड, अ, दर्शाएगा, जैसे वेपन्स को प्रिसीजन एयर स्ट्राइक्स में टारगेट करेगा। जैसे आपने देखा होगा जो ओसामा बिन लादेन वाली एयर स्ट्राइक थी, उसमें, अ, उन्होंने पहले अनमैंड एरियल व्हीकल से चेक किया था, स्ट्राइक नहीं करी थी उन्होंने, बाकी तो उनके आदमी ही गए थे। उसी तरह का एक सिस्टम है ये। ठीक, इसकी मैक्सिमम स्पीड है 370 किलोमीटर पर आवर, मतलब 200 नॉट्स, और एंड्योरेंस कैपेसिटी है 12 से 20 घंटे ये हवा में उड़ सकता है। और ग्राउंड कंट्रोल रेंज है 200 किलोमीटर, मतलब आप 200 किलोमीटर दूर से इसको कंट्रोल कर सकते हो। ठीक है, कनेक्टिविटी स्ट्रॉन्ग है मतलब। नेक्स्ट है कोलाइन स्टडी। कोलाइन की अगर बात करेंगे तो ये है क्या, तो रिसर्चर्स ने रिसेंटली डिस्कवर किया है एसेंशियल न्यूट्रिएंट जिसका नाम है कोलाइन, जिसे ट्रांसपोर्ट किया जाता है ब्रेन के, ब्रेन में द्वारा प्रोटीन सेल के, जिसे कहते हैं F L V C R two. ठीक, ये एक एसेंशियल न्यूट्रिएंट है जो कि सपोर्ट करता है कई बॉडीली फंक्शंस को, इंक्लूडिंग सेल्यूलर ग्रोथ या मेटाबॉलिज्म को। ठीक, ये एग्जिस्ट करता है वा-, अ, वाटर सोल्यूबल या फैट सोल्यूबल मॉलिक्यूल्स दोनों में। ठीक, बॉडी ट्रांसपोर्ट करती है, एब्स-, अ, जो बॉडी ट्रांसपोर्ट होता है वो कोलाइन को एब्जॉर्ब कर लेती है उसके फॉर्म के अनुसार। ठीक, रिजल्ट अनुसार ह्यूमंस को कुछ कोलाइन ऑब्टेन करना पड़ता है डाइट से। ठीक, जो रिचेस्ट डाइटरी सोर्सेज, ये पेपर में आता है रिचेस्ट डाइटरी सोर्सेज क्या है, तो कोलाइन की है मीट, फिश, डायरी, डायरी माने दूध, दही, ये सब, बटर और एग्स। कुछ फ्रूट्स भी हैं, कुछ वेजिटेबल्स भी हैं और कुछ ग्रेन्स भी हैं। ठीक, ये बेसिकली मिथाइल ग्रुप्स का, ग्रुप्स का है, उसका सोर्स है सी एच थ्री ग्रुप्स वाले। ठीक, नेक्स्ट बात करते हैं फूजोबैक्टीरियम न्यूक्लिएटम। ये एक नई स्टडी के अनुसार कुछ कहा गया है, तो फूजोबैक्टीरियम न्यूक्लिएटम ये कुछ तो भी रिलेटेड मुंह से होना चाहिए एज पर द डायग्राम। तो नई स्टडी के अनुसार ग्रुप ऑफ रिसर्चर्स ने आइडेंटिफाई किया है डिस्टिंक्ट सब टाइप है ये फूजोबैक्टीरियम न्यूक्लिएटम का, जो कि ग्रेटर क्वांटिटी में पाया गया है कोलोरेक्टल कैंसर ट्यूमर्स में।
ठीक, जैसे आपका मुंह है तो ये जीभ के पास जो एरिया होता है यहाँ पे होता है ओरल कैंसर। जीभ के अंदर वाले एरिया में होता है हेलिटोसिस। दांत में जब हो जाती है तो इसको डेंटल पल्प इन्फेक्शन कहते हैं, एक तरह का कैंसर है ये। और जो ये थोड़ी के, थोड़ी सॉरी लबड़ के अंदर वाले हिस्से में, लिप्स के अंदर वाले हिस्से में होता है, इसे पेरियोडोंटल डिजीज कहते हैं। ठीक, फुसोबैक्टीरियम क्या है, ये ग्राम नेगेटिव एनारोबिक बेसिली है जो कि special species specific reservoirs consist करती है ह्यूमन माउथ में या गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट में या कहीं भी इस पाथ में मुंह से लेके पेट तक। ठीक, इसके बारे में और इन डिटेल इतना स्टेटमेंट बेसिस में नहीं पूछा जाता है। अगर पूछा जाएगा तो आप इसको pdf से डाउनलोड कर सकते हैं, pdf से गो थ्रू कर सकते हैं। बेसिकली समझने लायक कुछ नहीं है इसमें, बस इसको याद करने का है, तो आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड करके इसको याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है क्लोरोपीसरिन। क्लोरोपीसरिन एक केमिकल वेपन है। तो यूएस के डिपार्टमेंट जो है उन्होंने रशिया पे इल्ज़ाम लगाया है कि उन्होंने केमिकल एजेंट क्लोरोपीसरिन यूज़ किया है यूक्रेन में, ठीक, जो कि एक वायलेशन है केमिकल वेपन कन्वेंशन का। ठीक, क्लोरोपीसरिन क्या है, ये केमिकल कंपाउंड है जिसे नाइट्रोक्लोरोफॉर्म भी कहते हैं। वारफेयर एजेंट या पेस्टिसाइड के तौर पे इसे यूज़ किया जाता है। कलरलेस होता है या ये येलो ऑयली लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है। ठीक, इसे ब्रॉडली यूज़ किया जाता है फंगिसाइड या हर्बिसाइड या इंसेक्टिसाइड या नीमेटिसाइड या एंटी माइक्रोबियल के तौर पे, मतलब कीड़े कीटनाशक के तौर पे बेसिकली यूज़ किया जाता है। एक पॉइजनस गैस होती है। ठीक, तो जो कि फर्स्ट वर्ल्ड वार में इसको इस्तेमाल के लिए बनाया गया था और एलाइड सेंट्रल दोनों ने बेसिकली किया था। फिर एक ट्रीटी साइन हुई केमिकल वेपन्स ट्रीटी, जिसके तहत क्या था कि केमिकल वेपन्स नहीं यूज़ किए जाएंगे। तो ये एक मल्टीलेटरल ट्रीटी है जिसमें केमिकल वेपन्स जो है वो स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम के लिए डिस्ट्रक्शन देते हैं, उनको यूज़ करने से बिल्कुल पाबंदी है सारे देश को, सारे देशों को। ठीक, और ये ट्रीटी आई थी 29 अप्रैल 1997 को। Cyclone Hidaya, cyclone Hidaya recently hit कर रहा है इंडियन ओशियन के पास, तो ये तंजानिया को हिट करेगा। ठीक, दर इस सलाम को इंडियन ओशियन के एरिया से ये ओरिजिनेट हुआ है। ठीक, गाइडेंस जो इस नाम है ये मिला है इसको अरबिक से। ठीक, अरबिक गाइडेंस है। ये हैवी रेन या स्ट्रॉन्ग विंड्स लेके आ सकता है तंजानिया के पास के इलाकों में, जैसे तंगा, मोरोगोरो या आइलैंड्स ऑफ उंगुजा या पेम्बा में। ठीक, पेम्बा वो तेंगड़े तेंगड़े वाला जो गाना ट्रेंडिंग पे उसका। ठीक, ये फॉर्म हुआ है साउथ इंडियन ओशियन पे। ठीक, और ये फ्रांस की ओवरसी टेरिटरी जो है इंडियन ओशियन में उन्होंने नेम नेम दिया है। ठीक, केनिया को साइक्लोन से सेफ माना जाता है बेसिकली, पर साइक्लोन हिदाया का प्रभाव केनिया में भी पड़ेगा। ठीक, तो ये इस साल का साइक्लोन है, दूसरा, पहला है दूसरा। नेक्स्ट है ड्रिप प्राइसिंग। ड्रिप प्राइसिंग क्या होता है? तो ड्रिप बेसिकली बूंद बूंद से, ऐसे टप्पा टप्पा टप्पा, ठीक, तो इसे कहते हैं ड्रिप। तो टप्पे टप्पे में जब प्राइसिंग चले, तो डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स ने कहा है कंज्यूमर्स को कि एन सी एच नाइनटीन फिफ्टीन के असिस्टेंस के या व्हाट्सएप के थ्रू कोई भी हेल्प चाहिए वो ड्रिप प्राइसिंग से रिलेटेड वो करेंगे। ठीक, सेंटर ने बेसिकली वार्न किया है ड्रिप प्राइसिंग के लिए, कंज्यूमर को सरप्राइज करने के लिए जो हिडन चार्जेस है उनको जो छुपाया जाता है बाइंग के दौरान उससे। ड्रिप प्राइसिंग एक प्राइसिंग टेक्निक है जो कि फर्म्स यूज़ करती है एडवर्टाइजमेंट के लिए इनिशियली, ठीक, हेडलाइन प्राइस के तौर पे। मतलब आपको बोला जाएगा कि ये सामान दस रुपये का है, पर जब आप उसको खरीदने जाओगे तो हो जाता है दस हज़ार का या सौ रुपये का। इसे कहते हैं drip pricing. Hidden charges extra होते हैं। ठीक है, जैसे आप कोई भी टिकट खरीदते हो, पहले ऐसा देखा जाता था कि छः हज़ार टिकट का प्राइस बता रहा है, जब आप पेमेंट तक पहुँचे तो वो छः हज़ार पाँच सौ हो चुका है, जीएसटी वगैरह या कोई भी एक्स्ट्रा उनका एयर फेयर चार्जेस लगा के, तो उसे कहते हैं drip pricing. Seventh India Indonesian joint defence cooperation committee, तो सातवीं India Indonesian joint defence cooperation committee की मीटिंग होने जा रही है रिसेंटली। ठीक, तो ये एक बायलैटरल डिफेंस कोऑपरेशन इनिशिएटिव है, ठीक है, जो कि डिफेंस से रिलेटेड मैटर्स को डिस्कस करेगा। ठीक, ये एक एनुअल मीटिंग है इंडिया और इंडोनेशियन डिफेंस मिनिस्ट्री के बीच में। इंडिया और इंडोनेशिया की जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है वो अपग्रेड हुई थी एज कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप 2018 में, और उन्होंने साइन किया था डिफेंस कोऑपरेशन एग्रीमेंट, ठीक, इंडो पैसिफिक रीजन के विजन से, शेयर्ड विजन से। ठीक, और इंडोनेशिया क्रूशियल पार्टनर है इंडिया की एक्ट ईस्ट पॉलिसी का, जो कि इंडो पैसिफिक रीजन पे अपना सिग्निफिकेंट रोल प्ले करती है। Next, rat hole mining, death of six workers. हालांकि ये माइनिंग जो है रैट होल, ये बेसिकली ऐसे पहाड़ों के बीच में कोयले के लिए रैट होल छोटे छोटे सुराख किए जाते हैं अंदर से कोयला निकालने के लिए। ये एक इलीगल टेक्निक है, पर रिसेंटली ये, ये बेसिकली चलती है नॉर्थ ईस्टर्न इलाकों में, और रिसेंटली फिर से छः वर्कर इसमें फंस चुके हैं या मर चुके हैं। ठीक, अथॉरिटीज़ ने अथॉरिटीज़ ने चार हफ्ते का समय दिया है, अ, चार हफ्ते का समय मिला उनको नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के द्वारा, एनजी के द्वारा, एनजीटी के द्वारा रिस्पॉन्ड करने के लिए जो केस डेथ से रिलेटेड है छः वर्कर्स का रैट होल माइनिंग से जो जिनकी डेथ हुई है। ये हुई है रिसेंटली नागालैंड के वोखा डिस्ट्रिक्ट में। रैट होल माइनिंग क्या होता है? रोड एंड बोर्स होते हैं। ये एक इलीगल प्रैक्टिस है जो कि हाईली हैजार्डस है, कोयला निकालने वाली प्रैक्टिस है certain pockets in certain parts in India में। ठीक, पर्टिकुलरली स्टेट ऑफ मेघालय में ज़्यादा चलती है ये।
ठीक, छोटे छोटे टनल्स बनाए जाते हैं जिनको रैट होल्स कहते हैं बेसिकली, टेन मीटर्स तक के गहरे हो सकते हैं वो। ठीक, माइनर्स यहाँ पे रस्सी या बम्बू लैडर्स या शिफ्ट सपोर्ट के सिस्टम से अंदर जाते हैं और पुअरली वेंटिलेटेड कंडीशन होती है, इसलिए ये बंदे यहाँ पे अंदर फंस जाते हैं। ठीक, तो ये है बेसिकली आज के current affairs में। मिलेंगे कल अगले current affairs के साथ। Thank you and have a nice day.